नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Ravi Tech Studio में। तो दोस्तों, आज मैं हाजिर हुआ हूं एक नए वीडियो के साथ, जो कि स्पेशली काफ़ी रिक्वेस्ट थी मेरे स्टूडेंट्स के थ्रू कि आप एक वीडियो सर बना के लाइए specially on job opportunities through SSC। और मैंने सोचा भी कि एक थोड़ा वीडियो इस पर बनता है और बिल्कुल मैं आज आपके सामने बिल्कुल आप बताने वाला हूं कि क्या-क्या जॉब ऑप्शंस अवेलेबल हैं थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो के बारे में आपने सुना भी होगा, जिन्हें नहीं सुना होगा आज बिल्कुल आपको पता चलेगा कि there are so many opportunities that you can grab through Staff Selection Commission. तो इंडिया में अगर आपको गवर्नमेंट जॉब लेनी है, वो भी ग्रुप ए और ग्रुप बी जॉब्स वो पार्टिकुलरली मिलती हैं कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन लिखने से। या तो आप लिख सकते हैं यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के थ्रू एग्जाम यूपीएससी, और दूसरा होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, इससे हम कहते हैं SSC। तो यूपीएससी पार्टिकुलरली जो कंडक्ट कराता है एग्जाम, वो कराता है ग्रुप ए गजेटेड रैंक के ऑफिसर्स के लिए, और वहीं पर स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के थ्रू जितने भी जॉब्स आते हैं वो आते हैं group B non gazetted officers category के लिए। जहाँ तक अगर दोनों का कंपैरिजन आप करते हैं तो यूपीएससी का जो एग्ज़ाम होता है थोड़ा टफ होता है, क्योंकि वैकेंसी होती है वहाँ पे कम। जब वैकेंसी कम होती है तो competition is very very high. वहीं पर अगर SSC में देखें तो SSC में वैकेंसी बहुत सारी होती है, तो कंपैरेटिवली यूपीएससी के SSC का एग्ज़ाम स्लाइटली ईजी होता है। बट आजकल हम देख रहे हैं बहुत सारे अदर इश्यूज भी आ रहे हैं SSC एग्जामिनेशन में। हालांकि प्रोसीजर इज़ फेयर होता है, इसमें जो slection procedure होगा वो बिल्कुल फेयर होता है। तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि ये क्या है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और किस टाइप की जॉब वैकेंसी है इसमें, और क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और किस टाइप का सिलेबस पूछा जाता है, इसके थ्रू आप इसको क्रैक कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं यही कवर करने वाला हूं। दोस्तों वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है, बट थोड़ा धैर्य रखें, बिल्कुल आपको कुछ ना कुछ नया सीखने से इसको ज़रूर मिलेगा। और दोस्तों जिन जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो do subscribe it, don't forget to press the bell icon so that this kind of video you will definitely get once ever it getting uploaded on the platform. तो चलिए दोस्तों कारवां चालू करते हैं। और आज हम मैं हमारा टॉपिक यही है कि क्या है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन और ये कब बना और इसका मेन उद्देश्य क्या था। तो जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है एक ऑर्गेनाइजेशन है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर काम करती है और इसका मेन पर्पस होता है रिक्रूटमेंट टेस्ट कराना, पार्टिकुलरली जो अपनी गवर्नमेंट जॉब में जितने भी सेक्टर्स हैं, जितने भी डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं, उसमें जितने भी लोअर सबऑर्डिनेट डिवीजन के ऑफिसर्स और ग्रुप बी पोस्ट के ऑफिसर्स का रिक्रूटमेंट इसके थ्रू होता है।
और जहाँ तक हम देखें तो ये कमीशन जो है पर्टिकुलरली इसका जब बनाने का जो रिकमेंडेशन आया था in the year of 1950s, once after हमारा संविधान जो लागू हुआ उसके बाद नेसेसिटी पड़ी कि ऐसे किसी कमीशन की जरूरत पड़े जो कि फायर फेयर सिलेक्शन करे और लोगों को मौका दे group B gazetted officer rank में अलग अलग जो गवर्नमेंट की जो कंपनियां हैं और गवर्नमेंट के जो एडवेंचर जो तुम्हारे स्टार्टअप्स हैं और गवर्नमेंट की जितनी जॉब्स हैं उनके अंदर ऑफिसर के रिक्रूटमेंट के लिए। तो जो कमीशन का जो है पहले ये जब ये बना था शुरू शुरू में तो उस टाइम पे इसको लिया गया था department of personnel and training में, और इसके अंदर एक चेयरमैन और दो मेंबर और एक secretary cum controller of examiner हुआ करते थे। अभी भी वही you know setup है उसका कि इसके अंदर जो है ये सेटअप इसी तरह से चलता है, एक चेयरमैन और दो मेंबर्स और एक secretary cum controller of examiner. तो जब कमेटी ने डिसीजन लिया कि, कि कैसे सिलेक्शन बोर्ड को बैठाया जाए जो कि फेयर तरीके से लोगों का सिलेक्शन करे और जितनी भी हमारी रिक्वायरमेंट हैं in different you know departments of government we can full fulfil the young you know people through a particular slection procedure. तो उसी दौरान ये उन्नीस सौ सड़सठ और अड़सठ में जब नेसेसरी पड़ी तो इसको सेटअप किया गया। तो इनिशियली इसको हम स्टाफ स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के नाम से नहीं जानते थे। तो जब इसको शुरू में बनाया गया तो इसको बस कहा जाता था lower sub division officer selection. तो फिर उसके बाद क्या हुआ कि डिपार्टमेंट पर्सनल एडमिनिस्ट्रेशन का दोबारा से रिफॉर्म हुआ in the year of 1975, fourth November 1975। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने uh, इसको नाम दे दिया गया सब ऑर्डिनेट सर्विस कमीशन। तो तब से ये इस नाम से रिक्रूटमेंट करते थे। बट धीरे धीरे जब नेसेसिटी पड़ी तो 26 सितंबर 1977 में इसको दोबारा से रीनेम किया गया और नाम दिया गया staff selection commission. There onward जितने भी एग्जामिनेशन हो रहे हैं इसी अम्ब्रेला के अंदर हो रहे हैं जिसको हम जानते हैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, और in short we can say SSC. तो हर साल जो SSC एग्जाम कंडक्ट कराता है डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट के लिए डिफरेंट कैटेगरीज, और स्पेशली जितने भी जो जॉब्स इसके थ्रू जो लोग लेते हैं वो होती हैं non gazetted officers in various government jobs. इनका हेडक्वार्टर जो SSC का है वो है दिल्ली में, और रिप्रेजेंट इसके जो सात रीजनल ऑफिसेस हैं जिनमें नेमली हैं प्रयागराज, जिसको पहले हम इलाहाबाद बोलते थे, मुंबई, कोलकाता, गुवाहाटी, चेन्नई, बेंगलोर एंड न्यू दिल्ली। इसके अलावा इनके सब रीजनल ऑफिसेज भी हैं जिनमें पार्टिकुलरली दो सब रीजनल ऑफिसेज हैं इंडिया में, रायपुर और अपना दूसरा है चंडीगढ़ में। तो ये सब रीजनल ऑफिसेज हो गए, सात आपके रीजनल ऑफिसेज हो गए और हेडक्वार्टर हो गया दिल्ली में।
तो ये है और इसके थ्रू जो जितने भी रिक्रूटमेंट होते हैं वेरियस काइंड के रिक्रूटमेंट इसके अंदर चलते हैं और वेरियस ब्रांचेस के लिए, जैसे इंजीनियर के लिए इंजीनियरिंग के रिलेटेड जॉब्स भी आती हैं। कोई अगर इनकम टैक्स में जाना चाहता है तो इसी के थ्रू आपको मिलेगा। कोई अगर एसआई बनना चाहता है सी ए पी एफ जैसे कंबाइंड आर्म्ड फोर्सेस सिलेक्शन होता है, इसके अंदर आप पैरामिलिट्री फोर्सेस के अंदर एसआई बन सकते हैं। तो उनके लिए जो वैकेंसी आती है वो SSC के थ्रू ही आती है। तो as a whole we can say SSC is an organization under Government of India to recruit staff for various posts in various ministries and department of Government of India and its subordinate offices. तो कमीशन का जो मेन है वो बना था department of personnel and training department के अंदर, और अब इसको हम SSC के नाम से जानते हैं। अर्लियर नेम इसका लोअर सब डिवीजन रखा गया था शुरू शुरू में सिलेक्शन कमीशन, उसके बाद धीरे धीरे इसको चेंज करके हमने कर दिया SSC. तो अभी हम उसको SSC के जान, जानते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि इसमें किस टाइप की जॉब वैकेंसीज हैं और क्या-क्या हम ले सकते हैं। तो जो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है इस तरह के सा-, सात आठ आठ कैटेगरी में जॉब्स में एग्जाम कराते हैं। पहला है more famous combined graduate level examination, जो कि आप ग्रेजुएट हो तो बिल्कुल इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके थ्रू वेरियस डिपार्टमेंट में आप जॉब्स ले सकते हैं और हाई, हाईली पेड जॉब्स होती हैं ये। Combined higher secondary level job जो आप टेन प्लस टू आप जा सकते हैं, पार्टिकुलरली लोअर डिवीजन क्लर्क और, अ, इनके अंदर आप जा सकते हैं, लोअर सबऑर्डिनेट ऑफिसर बन सकते हैं इसके through. S I and C P O, central police organisations and intelligence officer, I B with N C B examination भी इसी के अंडर होता है। इंजीनियरिंग के लिए जो पार्टिकुलरली जूनियर इंजीनियर जॉब निकलती है, civil, electrical, even mechanical student can also apply for it. Junior translator का निकलता है वैकेंसी, ये भी बहुत अच्छा वैकेंसी है। इसके थ्रू आप बिल्कुल जूनियर ट्रांसलेटर और जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर बन सकते हैं। मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ का भी भर्ती होता है थ्रू SSC. वहीं पर section officers, communication and audit में जो जाते हैं वो इसी के थ्रू जाते हैं। Stenographer grade C and D का एग्जामिनेशन भी इसके थ्रू होता है। फूड कॉर्पोरेशन से हम F C I, F C I भी अभी इसके अंडर आ चुका है। तो इस जितने एफ सी आई में ऑफिसर्स की जो वैकेंसीज आती हैं उनको SSC ही कंडक्ट कराता है दोस्तों। तो इतने डिफरेंट काइंड की कैटेगरीज हैं जिनके थ्रू आप यू नो एग्जाम पास कर सकते हैं और बिल्कुल आपको मौका मिल सकता है। अब जॉब प्रोफाइल कैसे है SSC के अंदर, ये कैसे मतलब ऑर्गेनाइजेशन चार्ट है और कैसे ये चलता है, तो उसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको आइडिया देता हूँ कि क्या है ये। तो जॉब प्रोफाइल देखेंगे तो SSC की जॉब्स को हम दो कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है डेस्क जॉब, जो डेस्क पे बैठ के आप काम करें, दूसरा होता है फील्ड जॉब। तो फील्ड जॉब में अगर पार्टिकुलरली आप ध्यान दें तो फील्ड जॉब को भी अदर दो कैटेगरी में अपने डाल दिया, एक तो टैक्स और दूसरा आता है नॉन टैक्स। टैक्स में आता है आपका income tax, central excise, preventive officers, examiner and enforcement directorate. तो ये सारी जो वैकेंसी है ये आती हैं आपकी फील्ड जॉब के अंदर टैक्स में। वहीं पे नॉन टैक्स में आता है sub inspector in CBI, एसआई और inspector in narcotics and SI in NIA, National Investigation Agency and postal department. आजकल तो एसआई की जो जितने भी अपने पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं लाइक सीआरपीएफ, अपना एसएसबी और इसके अलावा तुम्हारी जितने भी हैं बीएसएफ, इनके जो एसआई सिलेक्शन हो रहे हैं वो भी इसी फील्ड कैटेगरी में आ गए, फील्ड जॉब कैटेगरी SSC में, जिसके थ्रू उनका एवरी ईयर रिक्रूटमेंट निकलता है और रिक्रूटमेंट प्रोसेस चलता है। तो ये फील्ड जॉब से रिलेटेड ये सारे डिपार्टमेंट हो गए जिनके, जिनमें आप आ, मतलब ऑफिसर बन के जा सकते हैं नॉन गजेटेड ऑफिसर रैंक में थ्रू SSC. वहीं पर डेस्क जॉब है, जहाँ पर फिक्स्ड जॉब है, एक पार्टिकुलर लोकेशन, लोकेशन में आपको जॉब मिल जाएगी और वहाँ पर नाइन टू फाइव जॉब आप करोगे। ये इसमें आते हैं आपके असिस्टेंट। पहला जो कैटेगरी है वो है असिस्टेंट। असिस्टेंट में आ सकते हैं intelligence bureau, vigilance, ministry of you know external affair, CSS, ये सारे कैटेगरी में आप असिस्टेंट पोस्ट पे जा सकते हैं। वहीं ऑडिटर्स होते हैं, अकाउंटेंट्स होते हैं जो कि कैग में जाएंगे, सीजीए में जाएंगे, सीजीडीए हैं। तो डिफरेंट काइंड के जो ऑडिटर यू नो ऑफिसेस हैं उनमें डेस्क जॉब में भी आप जा सकते हैं। तो टोटल जॉब जो प्रोफाइल है, जो SSC का सीजीएल का ले लो या टेन प्लस टू का दोनों का ले लो, तो दोनों में ये दो कैटेगरी में आप डिवाइड कर सकते हैं, desk job and field job. इससे रिलेटेड आपको पर्टिकुलर जो भी सेक्शन आपको अच्छा लगे, जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं, आप उसको मेंशन करते हुए और बिल्कुल उसका पार्ट बन सकते हैं और अपना जो बेस्ट आप देना चाहते हैं बिल्कुल अपना प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो वहीं पे अगर देखें तो इसका Exam patter क्या है, तो Exam patter आजकल आप देखेंगे जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन हो रहे हैं, चाहे तो बैंकिंग ले लो और चाहे SSC ले लो, चाहे यूपीएससी ले लो, जो जनरल एप्टीट्यूड है दैट इज कॉमन, और उसके बाद जो जॉब स्पेसिफिक जो टेस्ट होता है वो अलग होता है। तो इसको भी इसी तरह से डिजाइन किया गया है। SSC के जितने भी एग्जाम, चाहे आप टेन प्लस टू के बेस में दे रहे हो या फिर ग्रेजुएट लेवल पे दे रहे हो, उसको दो पार्ट में कर दिया, टायर वन, टायर टू, एंड उसके बाद अगर इंटरव्यू जरूरी है देन इंटरव्यू। पर बहुत अच्छी खुशखबरी है, जितने भी ग्रुप बी जॉब हैं उनके लिए इंटरव्यू हटा दिया गया आफ्टर, आफ्टर पार्टिकुलरली 2014। तो उनके लिए जॉब के लिए इंटरव्यू की जरूरत नहीं। जो टेन प्लस टू बेस पे अगर अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए जॉब इंटरव्यू नहीं होता है। But yes, CGL that is called combined graduate level entry, जिसमें आप ग्रेजुएट हो तो उसके लिए इंटरव्यू एसेंशियल है। तो अगर पैटर्न की बात करते हैं तो टायर वन एंड टायर टू एग्जामिनेशन जो मैं बात कर रहा हूँ टेन प्लस टू बेस की, उसमें ये चार कैटेगरी में यू नो क्वेश्चन पेपर आते हैं। तो एक ऑब्जेक्टिव होता है, दूसरा डिस्क्रिप्टिव होता है। तो ऑब्जेक्टिव की बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, ये 25 मार्क्स, 25 क्वेश्चन होते हैं, टोटल 50 मार्क्स ये रिजर्व करते हैं। General awareness 50 marks, quantitative aptitude 50 marks and English comprehension. So ये मिला के 50 मार्क्स, टोटल 200 मार्क्स आपको ये ग्रेब करने पड़ते हैं। अगर इसमें अच्छे मार्क्स आ जाते हैं then you are selected for a particular job. तो competition is very high, don't think that is very easy, you have to Do serious preparation and it requires minimum six month preparation right to crack this examination. तो इसका अपना ध्यान रखिए, बढ़िया बेहतर तरीके से you know self study कर सकते हैं, जरूरी नहीं कोचिंग जाने की, सेल्फ स्टडी करके इजीली निकल सकते हैं। एनसीईआरटी से सिलेबस सारा आता है तो एनसीईआरटी की बुक रिफर करते हुए बिल्कुल आप तैयारी करेंगे तो इजीली आप उसको क्रैक कर सकते हैं। This is regarding the combined higher higher secondary level examination. वहीं पर अगर हम सीजीएल की बात करें तो सीजीएल थोड़ा सा बड़ा एग्जाम है, उसमें डिस्क्रिप्टिव भी आता है और अपना ये ये भी आता है एमसीक्यू, उसके साथ साथ इंटरव्यू भी होता है। तो अगर हम इसको देखें तो पार्टिकुलरली फोकस करें कि टायर वन जो एग्जामिनेशन वो almost similar like ten plus two, उसमें जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग पचास मार्क्स का ये हो जाता है, जनरल अवेयरनेस वो है पचास मार्क का, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पचास मार्क का रहता है, इंग्लिश कंप्रिहेंशन पार्टिकुलरली ये भी पचास मार्क का होता है। टोटल मिला के टू हंड्रेड मार्क्स का होता है, दो घंटे का एग्जामिनेशन होता है। वहीं पर विजुअली जो हैंडीकैप्ड है उनके लिए दो घंटे चालीस मिनट का रहता है। तो ये पास करना पड़ता है, इसको प्री कह लो या टायर वन एग्जामिनेशन कर लो। जो टायर वन में क्वालिफाई होते हैं वो टायर टू के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। जब टायर टू के लिए आप जाते हैं तो डिस्क्रिप्टिव टाइप का एग्जामिनेशन हो जाता है। इसमें अगर हम देखें quantitative ability particularly two hundred marks, right, hundred questions रहते हैं, ड्यूरेशन दो घंटे का हो गया। वहीं विजुअली जो हैंडीकैप्ड है उनके लिए दो घंटे चालीस का रह गया। और सेकंड होता है English language and comprehension two hundred marks का। ये टोटल डिस्क्रिप्टिव टाइप के एग्जामिनेशन हो जाते हैं। तो ये चार सौ मार्क का ये होता है टायर टू, और इसका टोटल ड्यूरेशन आप समझ लीजिए दो घंटे दो घंटे का टोटल मिला के हो जाता है। तो ये टायर वन एंड टायर टू के total together marks carry forward करके आपका जो लिस्ट बनता है और उसको आ, मतलब इंटरव्यू के लिए शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं। जब आप इंटरव्यू के लिए जाते हैं, इंटरव्यू के लिए हंड्रेड मार्क्स रिजर्व किया गया है। तो ये टोटल मिलाकर इनके बेस पर four hundred plus two hundred plus hundred आपका जो बनेगा, आ, क्या कहते हैं, जो रैंकिंग आएगी आपकी मेरिट लिस्ट डिसाइड की जाएगी। इसके साथ साथ तो जो पार्ट स्पेसिफिक मतलब job specific computer proficiency test भी होता है for post of assistance in C S S only. Other जितने भी डिपार्टमेंट इनकम टैक्स उनके लिए प्रोफिशिएंसी टेस्ट जरूरी नहीं है। टोटल सेवन हंड्रेड का सेवन हंड्रेड का मार्क्स का जो एग्जामिनेशन है उसमें सेवन हंड्रेड में अगर आप कट ऑफ फोर हंड्रेड समथिंग लेके आ जाते हैं तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन डैम श्योर है। तो ये बेसिक डिफरेंस है हायर सेकेंडरी एग्जामिनेशन और कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन में। हायर सेकेंडरी एग्जाम में एकदम सिंपल है, आपको 200 मार्क्स का एग्जामिनेशन होगा, उसमें आपने अच्छा परफॉर्म कर लिया तो आपका सिलेक्शन डैम श्योर है। इंटरव्यू वहाँ पे है नहीं, इसमें इंटरव्यू कंपोनेंट है 100 मार्क्स का, जो कि बहुत क्रिटिकल होता है दोस्तों, इसको ऐसे ईजी ना लें, इसके लिए प्रिपरेशन करनी पड़ती है। और टोटल 700 में से अगर अच्छे मार्क्स आप लेके आते हैं then your selection is damn sure. तो ये हमारा हो गया रिगार्डिंग द Exam patter.
तो exam pattern is very simple, आपने भी देखा तो वही सारी चीज़ें हैं, थोड़ा सा डिटेल में आपको पढ़ना है। तो ये Exam patter और मैंने आपका वैकेंसी का भी बताया, वैकेंसी एवरी ईयर इसमें आती है। अभी थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ पिछले दो तीन साल से कि इनके पेपर भी थोड़े बहुत लीक हो गए, तो ये सिस्टम का पार्ट है, सिस्टम का फॉल्ट है, डेफिनेटली वो रेक्टिफाई कर रहे हैं। इस वजह से थोड़ा सा slection procedure स्लो हो गया, अभी एक साल के गैप के साथ चल रहा है। पहले ये रेगुलर था, प्रायर थ्री इयर्स बैक अगर देखते हैं तो एकदम ईयर वाइज वैकेंसीज आ रही थी और भरी भी जा रही थी। अभी थोड़ा सा बैकलॉग चल रहा है, बट अब उसके ऊपर जो एडेड चीज हो गई वो हो गई कोविड की मार। कोविड नाइन्टीन की वजह से नाइनटीन से क्या हुआ था कि बहुत सारे डिले हुए, एग्जामिनेशन सारे डिले चल रहे हैं, पर फिलहाल फिर से रिकवर होने की कोशिश हो रहा है और फिर से SSC रेगुलर मोड में आ जाएगा। और SSC में बताऊं आफ्टर यूपीएससी, यूपीएससी तो प्राइमरी मतलब क्रीम के हैं, जैसे प्रीमियर जॉब्स जिसे चाहते हैं, हाई एंड जॉब, तो आपको यूपीएससी के थ्रू करनी होती है। सेकंड कैटेगरी आती है वो होती है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, तो ये ग्रुप बी जॉब होती है, ये भी ऑफिसर कैटेगरी होते हैं। अगर आप इससे ग्रुप ए में जाना चाहते हैं तो 14 इयर्स प्लस का एक्सपीरियंस आपको करना पड़ेगा किसी भी सेक्टर में, इसमें through different government agencies, and after that you can become group A officer. But UPSC के थ्रू जाते हैं तो डायरेक्टली आप ग्रुप ए ऑफिसर बनते हैं, गजटेड रैंक। तो वो थोड़ा competition competition is very tough there because vacancies are less. Here vacancy क्या होती है, ज़्यादा होती है। तो इवन उन लोगों के लिए जो एटलीस्ट गवर्नमेंट सेक्टर का पार्ट होना चाहते हैं और कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो बिल्कुल उनके लिए स्टाफ सिलेक्शन कमीशन एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है जिसके थ्रू आप ग्रेव कर सकते हैं। ये सारी जॉब हैं, हाईली पेड जॉब है, रेस्पेक्टेबल जॉब है, समाज में आपको रिस्पेक्ट भी मिलेगी। तो दोस्तों आज के वीडियो को लाने का मेरा मेन मकसद यही था कि आपको बताना कि SSC है क्या। Apart from you know regular mode of examination, ये भी एक मोड है जिसके थ्रू आपको बिल्कुल ट्राई करना चाहिए। कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन है तो तैयारी भी सीरियस करनी चाहिए। जब तैयारी सीरियस करेंगे तो ऑब्वियसली कोई भी एग्जामिनेशन होगा वो छोटा आपको लगेगा, बिल्कुल आगे बढ़ चढ़ के उसको पार कर सकते हैं। किसी भी टाइप की आपको हेल्प की जरूरत है तो do write to me, I will definitely help you. अगर आप कोई फीडबैक देना चाहते हैं तो do write in the comment section, I would be highly obliged of you and try करूंगा आपके सारे आंसर्स, सारे क्वेरीज को रिजॉल्व करने की। जिन भी दोस्तों ने मेरे इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया हो, do like it and do subscribe to my channel for more updates. तो आज के लिए I hope this much is sufficient. मिलता हूं अगले वीडियो में एक नए अपडेट के साथ, नए नए टॉपिक के साथ। और अगर कोई स्पेसिफिक टॉपिक आप चाहते हैं तो do write in the comment section, मैं उस पर वीडियो बिल्कुल लेके आऊंगा। तो आपका दोस्त, आपका साथी रवि यदुवंशी अभी यहाँ पर आपसे आज्ञा लेना चाहेगा। बिल्कुल आप जुड़ते रहिए, अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।